Hello guys, welcome back to the class. I am Shubham Mahajan, your GS faculty. दोस्तों, upsc की प्रिपरेशन के स्टेप में हमारा जो है modern history का आज आएगा हमारा लास्ट यूरोपियन कंट्री। अगर क्रोनोलॉजी के हिसाब से देखा जाए, सबसे पहले आते हैं पोर्चुगीज, फिर आते हैं डच। थर्ड हमने जो वीडियो की थी प्रीवियस, हमने वो की थी इंग्लिश के बारे में या ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में। लास्ट में कौन से आएंगे हमारे फ्रेंच। फ्रेंच के बारे में एक चीज़ याद रखना, they were the only, only major competitor of the English. अगर बात की जाए ईस्ट इंडिया कंपनी को टक्कर देने वाले इंडिया में कौन सी कंट्री थी, वो आते हैं फ्रेंच, क्योंकि इनकी जो है आपस में अपने यूरोप में भी लगती थी। और उसके बाद क्या हुआ, जब इंडि-, ए, बाकी यूरोपियंस कंट्री अगर इंडिया में बिजनेस कर रही थी तो यूरो-, फ्रांस ने भी क्या सोचा, हमारे इंडिया में आके काम करना शुरू करें। अब बात करते हैं कब ये कंपनी बनी थी। सबसे पहले अगर बात की जाए 1664 में एक, अ, कंपनी बनाई जाती है, गवर्नमेंट कंपनी थी वो फ्रांस में। अब वो किसके द्वारा बनाई जाती है, वो थे फ्रांस के फाइनेंस मिनिस्टर कॉल-, कॉलबर्ट, ठीक है। फ्रांस के फाइनेंस मिनिस्टर कॉलबर्ट थे जिन्होंने जो है इस कंपनी को बनाया था। और उस समय वहाँ के राजा कौन थे, लुइस फोर्टीन, ठीक है। एक चीज़ ये आ गई। अब इसमें से जो आपका सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि इस फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का असली नाम क्या था, वो था कंपैगनी डीस इंडिस ओरिएंटलिस। ये कब बनी थी, 1664 में फ्रांस के फाइनेंस मिनिस्टर कॉलबर्ट के द्वारा। अब बात करते हैं अगर ईस्ट इंडिया कंपनी की बात की जाए, उन्होंने इंडिया में बड़ा अपना जो है इम्पैक्ट छोड़ा था, क्योंकि वो थी एक प्राइवेट कंपनी। बट फ्रांस की कंपनी की अगर बात की जाए, ये क्या थी, पूरी तरह से गवर्नमेंट कंपनी थी। और इसके अफेयर्स को कौन कंट्रोल करते थे, फ्रेंच गवर्नमेंट के ही लीडर्स। फिर उसके बाद बात करते हैं इनकी सबसे पहली फैक्ट्री इंडिया में कब बनी, वो बनी 1668 में। कहाँ पे बनी, सूरत में। जैसे इंग्लिश की या अंग्रेज़ों की जो सबसे पहली फैक्ट्री इंडिया में थी वो थी सूरत, उसी तरह जो, अ, फ्रांस वालों की इंडिया में सबसे पहली फैक्ट्री बनी वो भी कहाँ पे बनी, सूरत में। किन्होंने बनाई इसको, फ्रांसिस कैरन ने, ठीक है। और, अ, दूसरी फैक्ट्री की अगर बात की जाए, like English they establish their second factory at the Masulipatnam. अंग्रेज़ों की तरह ही इन्होंने क्या किया, मसूलीपत्तनम में अपनी दूसरी फैक्ट्री बनाई 1669 एडीए में। बट इसको किसने बनाया था, पर्शियन। ये कहाँ के थे, इस्फान की अगर बात की जाए, ठीक है, इस्फान ये कहाँ पे है, स्पेन में ही है। तो यहाँ के एक नेटिव थे जिन्होंने इंडिया में आके दूसरी फ्रेंच फैक्ट्री बनाई मसूलीपत्तनम में, उनका नाम था मैरकारा, ठीक है। फिर उसके बाद बात करते हैं सबसे पहले फ्रेंच गवर्नर कौन बने हमारे इंडिया में, 1674 में फ्रांसिस मार्टिन, ठीक है, ये बने फ्रेंच गवर्नर कहाँ के, पौंडीचेरी के। चलिए अब आगे बात करते हैं। उसके बाद फ्रांसिस मार्टिन की अगर बात की जाए, जब ये 1674 में गवर्नर बनते हैं, उनसे एक साल पहले इनको क्या होता है, एक किंगडम मिलती है इनको पौंडीचेरी की। किन्होंने दी थी, शेर खान लोडी। ये कौन थे, गवर्नर थे बीजापुर के सुल्तान के, ठीक है। और इन्होंने इनको कब दी थी ये वाली, अ, फैक्ट्री, कब दी थी, 1673 एडी में। फिर उसके बाद बात करते हैं फ्रांसिस मार्टिन ने और क्या किया, इन्होंने पौंडीचेरी की नींव रखी 1668 में, ठीक है। जिसके बाद पोर्चुगीज़ की जो है कैपिटल ये बनी बाद में, पौंडीचेरी अगर देखा जाए बनाया किन्होंने था, फ्रांस वालों ने, बट ये कैपिटल किसकी बनती है जाके, पोर्चुगीज़ की। इसका मतलब कुछ ऐसी लड़ाई हुई होगी या कुछ कारणवश क्या हो गया, पौंडीचेरी चला गया पोर्चुगीज़ के हाथ में। फिर उसके बाद बात करते हैं बाकी आगे क्रोनोलॉजीज के बारे में। अब आगे क्या होता है, डच कंट्री क्या करती है, अंग्रेज़ों के साथ मिलकर पौंडीचेरी के ऊपर अटैक करते हैं 1693 एडी में। बट क्या होता है, एक ट्रीटी की जाती है फ्रांस और डच के बीच में, ट्रीटी ऑफ रेसविक, ठीक है। ये सितंबर 1697 में होती है, जिसमें क्या होता है, पौंडीचेरी वापस फ्रांस वालों को मिल जाता है। चलिए अब आगे, फ्रेंच कंपनी जो है ये बड़ा ज़्यादा इन्होंने फैक्ट्रीज अपने कहाँ कहाँ पे बनाई, कोस्टल रीजन्स में अगर बात की जाए, नीचे साउथ इंडिया में बनाई, कहाँ कहाँ पे इन्होंने बनाई थी, कारिकाल जो पौंडीचेरी में ही था, बालासोर उड़ीसा में था, कासिम बाजार आ गया हमारा बंगाल में, ये इनके बने मेन ट्रेडिंग सेंटर। फिर उसके बाद बात करते हैं ये इंग्लैंड में सॉरी ये बंगाल में कैसे गए। शेषता खान जो थे वो थे उस समय सूबेदार थे बंगाल के, तो इन्होंने फ्रांस वालों को क्या किया, परमिशन दी बंगाल में इनकी सबसे पहली फैक्ट्री बनाने के लिए 1674 में। और बंगाल के कौन से एरिया में बनाई इन्होंने, चंदरनगर में, ठीक है, चंदरनगर में इनकी जो है बंगाल की सबसे पहली फैक्ट्री बनती है। फिर उसके बाद बात करते हैं जो फ्रांस वालों की पोजीशन थी इंडिया में कैसे वीक होना शुरू होती है। स्पेनिश सक्सेशन का टाइम पीरियड आता है 1701 से लेकर 1714 एडी का, जिसमें यूरोप में यह लड़ाई हुई, जिसकी वजह से फ्रांस की पोजीशन जो है थोड़ी सी कम होना शुरू होगी, जिसकी वजह से फ्रांस वालों ने क्या किया, इंडिया में जो इन्होंने फैक्ट्रीज बनाई थी सूरत में, ये इनकी सबसे पहली फैक्ट्री थी, और उसके बाद मसूलीपत्तनम और बताम जो इंडोनेशिया में था, इन्होंने क्या किया, इस फैक्ट्रीज को अब पूरी तरह से छोड़ दिया। बट एक चीज़ याद रखना, फ्रांस वालों की कंडीशन इतनी अच्छी नहीं थी शुरू के फेस में इंडिया में, बट क्या होता है, एक ऐसे गवर्नर आते हैं फ्रांस के द्वारा ड्यूप्लेक्सिस, जिन्होंने क्या किया, फ्रांस वालों की पोजीशन को थोड़ा स्ट्रॉन्ग करना फिर से शुरू कर दिया और फ्रांस अपनी सोवरेनिटी में वापस इंडिया में आ जाता है। फिर उसके बाद बात करते हैं फ्रेंच ने और कौन कौन से एरियाज इंडिया को छोड़ के लिए, वो आते हैं मॉरिशियस। जब 1721 में ये क्या कर लेते हैं, पूरा का पूरा एरिया मॉरिशियस का अपने अंडर कर लेते हैं, माहे 1725 में, और कारिकाल जो है 1738 एडी में इनके पास मिल जाता है। और आपको बताया ड्यूप्लेक्सिस जो इनके फ्रांस के गवर्नर होते हैं, ये कब आते हैं, फ्रेंच कंट्रोल पूरी तरह से इंडिया में अपना वापस ले आते हैं, और 1746 में फ्रांस वालों की पोजीशन जो है इंडिया में बड़ी अच्छी तरह से हो सकती हो जाती है, ठीक है। फिर उसके बाद बात करते हैं who was the first European who initiated the policy of intervening in the quarrels of Indian princes. इसका मतलब जो राजा हमारे इंडियन राजा आपस में लड़ाइयाँ लगते थे ना, उनमें दखल देना किन्होंने शुरू किया था, फ्रांस वालों ने। और किसने ये चीज़ शुरू करवाई थी, ड्यूप्लेक्सिस ने, जोसेफ फ्रांसिस ड्यूप्लेक्सिस, ठीक है। फिर उसके बाद बात करते हैं जब इनके पतन के बारे में बात करते हैं, इनका पतन कैसे शुरू होता है, बैटल ऑफ कॉन्डोर 1758 में होता है। ये किन के बीच में लड़ाई होती है, अंग्रेज़ों के बीच में और फ्रांस वालों के बीच में, जिसकी वजह से फ्रांस की जो है डिफीट होती है और उससे फ्रेंच पावर थोड़ी सी फिर से क्या होती है, डिक्लाइन होना शुरू होती है। फिर बात करते हैं कैसे फ्रेंच पूरी तरह से वाइट वॉश हो जाते हैं हमारे इंडिया से। क्या होता है, इंग्लिश और फ्रेंच के बीच में क्या होती है, बड़ी ज़्यादा राइवलरीज होती है, जिनका हमारे भारतीय इतिहास में क्या नाम दिया गया हुआ है, Anglo French rivalries, ठीक है। फिर उसके बाद बात करते हैं साउथ इंडिया में जो फ्रांस वालों की इंग्लैंड के साथ लड़ाई हुई है उनको क्या कहा जाता है, कार्नेटिक वॉर्स। ये तीन वॉर्स हुई थी टोटल 1746 से लेकर 1763 एडी में, ठीक है, जिसकी वजह से अंग्रेज़ क्या होते हैं, पूरी तरह से जीत जाते हैं और फ्रांस पोजेशन हमारे इंडिया में खाली हो जाता है। एक चीज़ आपको बता दूं, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था ना 1954 में, जो जो फ्रेंच पोजेशंस थे इंडिया में उन्होंने क्या किए थे, हमें दे दिए थे गिफ्ट में। इनको क्या जा, कहा जाता है, सीडेड। इन्होंने जितने भी पोजेशन थे हमें इंडिया में सारे इंडियन गवर्नमेंट को गिफ्ट दे दिए और उसके बाद वापस अपने देश फ्रांस में चले जाते हैं। अब कार्नेटिक वॉर्स की अगर बात की जाए, कौन कौन सी कार्नेटिक वार्स हुई है अंग्रेज़ों के बीच में, फ्रेंच लोगों के बीच में, सबसे पहले आती है फर्स्ट कार्नेटिक वॉर, जो कब हुई थी, 1746 से लेकर 1748 में। और इसका ये किसकी वजह से हुई है, यूरोप में क्या होता है उस समय ऑस्ट्रियन वॉर ऑफ सक्सेशन होता है, ठीक है, जिसकी वजह से इंडिया में भी Anglo French rivalry होती है और ये 1748 में ख़त्म होती है। और इसमें जो ट्रीटी की जाती है उसको क्या कहा जाता है, एक्सला चैपले, ठीक है। बट इसमें एक चीज़ याद रखना, जो फ्रांस थे वो होते हैं फर्स्ट कार्नेटिक वॉर में पूरी तरह से विक्टोरियस, ये चीज़ याद रखना। सेकंड कार्नेटिक वॉर कब होती है, 1749 से लेकर 54। अब इसका बात करते हैं, ये जो फाइट हुई थी ना ये इनडिसीसिव थी, इसका कोई भी आ, आ, क्या कहते हैं आगे रिजल्ट नहीं आया था। बट फ्रांस को जो इनकी पावर थी वो फिर से क्या हो जाती है, रिस्टोर हो जाती है। और उसके बाद क्या होता है, फ्रांस की पॉलिटिक्स में क्या होता है, एक नया मोड़ आता है, क्योंकि ड्यूप्लेक्सिस को क्या किया जाता है, वापस बुलाया जाता है, जिसकी वजह से फ्रांस वालों की पोजीशन इंडिया में पूरी तरह से ख़राब हो जाती है और अंग्रेज़ों को रास्ता मिल जाता है इंडिया को पूरी तरह से ऐसे सुप्रीम यूरोपियन पावर्स रूल करने का। थर्ड कार्नेटिक वॉर होती है किसकी वजह से, बैटल ऑफ वांडीवाशा या बैटल ऑफ वांडीवास के बीच वजह से 1760 से लेकर 61 के बीच में होती है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, फ्रांस पूरी तरह से हार जाते हैं और इसके बाद क्या होता है, ट्रीटी ऑफ पेरिस होती है, जिसमें फ्रांस वालों को अंग्रेज़ क्या करते हैं, पूरी तरह से परमिशन देते हैं कि आप क्या करो, काम करो, बट आप अपनी फैक्ट्रीज को फोर्टिफाई नहीं कर सकते। फोर्टिफिकेशन से क्या होना था कि अगर कभी अंग्रेज़ क्या करते हैं, इन, इनके ऊपर अटैक करते ना, तो किले की वजह से वो बच जाते, जिसकी वजह से अंग्रेज़ों ने क्या किया, इनको बोला कि अब से आपने क्या करना है, अपनी फैक्ट्रीज को फोर्टिफाई नहीं करना, बट आप काम कर सकते हो, ठीक है।
इससे क्या होता है, फ्रांस पावर पूरी तरह से इंडिया में डिक्लाइन हो जाती है और इंग्लिश क्या होती है, एक सुप्रीम पावर बन के एमर्ज होते हैं इंडिया में, जिसकी वजह से अंग्रेज़ों ने क्या किया, सबसे पहले बंगाल के ऊपर कब्जा किया, ठीक है, बंगाल के ऊपर कब्जा किया और उसके बाद वो जाते हैं बॉम्बे की तरफ, बॉम्बे के बाद वो जाते हैं मद्रास की तरफ, फिर ये जाते हैं हमारे लाहौर की तरफ, और उसके बाद क्या होता है, पूरा का पूरा इंडिया क्या होता है, कॉलोनाइज्ड हो जाता है अंग्रेज़ों के अंडर, ठीक है। अब बात करते हैं क्यों अंग्रेज़ जो है विक्टोरियस निकले और फ्रांस वाले जो है उनकी वजह से हार जाते हैं। अब इंग्लिश की बात करते हैं और फ्रेंच वालों की बात करते हैं, ये आपके लिए बड़ा ज़रूरी होगा, क्या पता है एग्जाम में इसी के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाए क्या रीज़न से जिसकी वजह से फ्रेंच हार जाते हैं और इंग्लिश पूरी तरह से जीत जाते हैं। अब इंग्लिश की बात की जाए, they were the private organisation, they were private organisation, जिसकी वजह से ये डिसीजन लेने में पूरी तरह से एक स्विफ्ट मूवमेंट करते थे, ठीक है। अब ये क्या होता था, ये पूरी तरह से स्टेट कंसर्न्ड होता था, जो भी इन्होंने इंडिया में डिसीजन लेना होता था इनको क्या करना पड़ता था, फ्रांस की कंट्री, अपनी फ्रांस की गवर्नमेंट से जो है परमिशन लेनी पड़ती थी, जिसकी वजह से ये कुछ काम में क्या कर देते थे, देरी कर देते थे, ठीक है। अब बात करते हैं अंग्रेज़ और कैसे जीते। अगर आर्मी की बात की जाए ना, इनकी जो नेवी थी, British navy and army was very powerful, ठीक है। फिर उसके बाद बात करते हैं जो फ्रांस वाले थे, ये खाली टेरिटोरियल, टेरिटोरियल फ्रंट बेस पे ही काम कर सकते थे। अगर देखो ना इंडिया में पहुंचते ही नहीं अगर समुद्र के रास्ते, तो इन्होंने इंडिया में आके कर क्या लेना था, ठीक है। इसी की वजह से जो है ये हार जाते हैं। अब बात करते हैं फ्रांस वालों के कौन कौन से पोजेशन बने इंडिया में। खाली पौंडीचेरी, ठीक है, खाली इंडिया का जो इनका पोजेशन था वो था पौंडीचेरी। इनको कौन कौन सा एरिया मिला, कैलकटा, कैलकटा, बॉम्बे और मद्रास, जिसकी वजह से इनको जो है अपनी आर्मी ज़्यादा रखने का इंडिया में जो है फ़ायदा मिल जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद बात करते हैं जो अंग्रेज़ थे, इनका मोटिव क्या था, इनका मोटिव था कमर्शियल गेन, ठीक है, इनका मोटिव था कमर्शियल गेन। ये खाली इंडिया में पैसा कमाने आए थे, बट ये क्या करने आए थे, टेरिटोरियल गेन करने आए थे। ये मतलब यहाँ पे खाली टेरिटरीज जीतना आए हुए थे, इनको पैसों से कुछ मतलब नहीं था। अब देखो ना, जब मैं पैसा कमाने जाऊंगा तो मैं कुछ भी चालाकियाँ कर सकता हूँ ना, ठीक है। यही चालाकियाँ किन्होंने की, अंग्रेज़ों ने की, जिसकी वजह से वो जीत जाते हैं। फिर उसके बाद बात करते हैं फ्रांस वालों का सबसे जो ख़राब मोड़ आया इनकी लाइफ में क्या हुआ था, इन्होंने क्या कर दिया, फ्रांसिस ड्यूप्लेक्सिस को, ठीक है, फ्रांसिस ड्यूप्लेक्सिस को वापस बुला लिया, जिसकी वजह से फ्रांस वाले पूरी तरह से जो है हार जाते हैं, ठीक है। अब ये था हमारा आज का फ्रांस वालों का फ्रेंच हो गया हमारा आज। इसके साथ हमारा जो है Advent of Europeans पूरी तरह से ख़त्म होता है, ठीक है। Advent of Europeans पूरी तरह से ख़त्म होता है। इसके बाहर से आपको कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। अगर ये एक टॉप एक क्वेश्चन कोई आना होगा ना, अगर इसी में से आएगा, यूरोपियंस के बारे में अगर एग्जामिनर ने पूछना होगा तो जो आपको पढ़ाया हुआ है इसके बाहर से कुछ भी नहीं आएगा। आप इस वीडियो को एक बार फिर से देखिए, पीडीएफ आपको मिल जाएगी, आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं इस नंबर पर, ठीक है। बाकी आप क्या कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आई है, कमेंट में ज़रूर बताना कि क्या ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल थी या नहीं थी। फिर उसके बाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने नहीं किया हुआ है। और लास्ट में जो एक छोटी सी फॉर्मेलिटी है, इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए क्योंकि हर किसी का बेनिफिट होना चाहिए ना। तो thanks a lot guys, next video में आपके साथ मिलेंगे और उसमें हमने क्या करना है, ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट इन इंडिया, ठीक है, ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट इन इंडिया, जिसमें हमारी इंडियन प्रोविंसेस जो हैं कैसे ब्रिटिशर से हारती हैं उसके बारे में हम करेंगे। Thanks a lot guys, God bless you, बने रहिए हमारे चैनल के साथ।